नमस्कार दोस्तों, जॉब्स एंड करियर में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करूंगा आर्मी ग्रुप के बारे में। तो आर्मी ग्रुप सी के बारे में, जहाँ पे आपको कुल मिलाकर आ, बहुत सारे वैकेंसीज के साथ around around ninety three vacancies vacancies के साथ जॉब अप्लाई करने का मौका दिया जा रहा है। और यहाँ पे total ten plus categories and apply कर सकते हैं, मतलब आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन टेंथ स्टैंडर्ड होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। और किस तरीके से अप्लाई करेंगे उसका डिटेल्स डेटा में मैं आपको दिखाऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के डिटेल्स के बारे में। तो सबसे पहले इंडियन आर्मी से जो रिक्वायरमेंट आया है और वो तो वो ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। तिरानवे वैकेंसीज है, जिनमें आप देखेंगे तो अलग अलग पोस्ट है। जैसे मल्टीटास्किंग स्टाफ जो सफाई वाला का पोस्ट है, जिसमें बाईस पोस्ट, वॉचमैन के लिए आठ पोस्ट, यहाँ पे देख सकते हैं मेस वेटर के लिए तेरह पोस्ट, कुकिंग डिपार्टमेंट में चौंतीस पोस्ट एंड यहाँ पे देख सकते हैं मसालची तो उसके ऊपर आठ पोस्ट एंड यहाँ पे देख सकते हैं बार बार तो जिसके लिए आठ पोस्ट। तो कुल मिलाकर जो वैकेंसीज है वो वैकेंसीज यहाँ पे देखने को मिला। और यहाँ पे देखिए फ्रेशर्स और एक्सपीरियंस दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट के बारे में बात करूँ तो जनरल के लिए अठारह से पच्चीस इयर्स, ओबीसी के लिए अठारह से अट्ठाईस years and S C S T के लिए अठारह से तीस इयर्स तक आपको एज लिमिट दिया गया है, मतलब एज रिलैक्सेशन दिया गया है। तो सिलेक्शन का प्रोसीजर रहेगा रिटन टेस्ट और मतलब प्रैक्टिकल टेस्ट के माध्यम से आपको सिलेक्शन हो पाएंगे और उसके बाद कुछ फिजिकल टेस्ट भी होगा। और सैलरी पैकेज के बारे में बात करूँ तो बीस हज़ार से बाईस हज़ार तक पर मंथ आपको सैलरी मिलेगा। एप्लीकेशन का फीस कोई भी चार्जेस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो यहाँ पे एक एक मैं वेबसाइट मतलब एक एक एड्रेस दिया हुआ हूँ, पोस्टल एड्रेस, जिस एड्रेस के माध्यम से आप आपका फॉर्म भेजेंगे तो इस एड्रेस के ऊपर आपको फॉर्म को भेजना होगा। और आपका क्वालिफिकेशन के बारे में बात करूँ तो टेंथ स्टैंडर्ड मिनिमम आपका क्वालिफिकेशन टेंथ स्टैंडर्ड होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे, नहीं तो आप एप्लीकेशन नहीं कर पाएंगे। एप्लीकेशन का जो लास्ट डेट रहेगा वो टेंथ मार्च, उससे पहले आपको अप्लाई नहीं करना है, मतलब उस उसके बाद आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और एप्लीकेशन शुरू हो चुके हैं। एप्लीकेशन का लिंक आपको नीचे में दे दूंगा, जहाँ पे इस वेबसाइट को विजिट करना और यहाँ पे दो लिंक मिलेगा, अप्लाई बटन और नोटिफिकेशन, दोनों ही एक ही लिंक में जाएगा। कोई भी एक में क्लिक करना तो इस पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा और उसके साथ साथ आपको फॉर्म भी मिल जाएगा। नीचे आपको फॉर्म भी मिल जाएगा, उस फॉर्म को आप डाउनलोड करिए, प्रिंट आउट करिए, उसके बाद खुद भर के मतलब फॉर्म फिलअप करके आप ज़रूर इसको भेजिए, जो एड्रेस मैं पहले आपको दिखा चुका हूँ, फिर भी मैं एक बार आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे जो एड्रेस लिखा गया है इस एड्रेस में भेजिएगा। तो मेरे इस वीडियो को कैसे लगा जरूर कमेंट करना। इसी तरीके से शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आपको जॉब का इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, मैं शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आपको जॉब के डिटेल्स जरूर बताऊँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।